Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. आपको पता होगा मैं modern history की एमसीक्यू सीरीज डिस्कस कर रहा था, उस पर हम एक टॉपिक कर रहे थे that is governor general and viceroy. उसके एमसीक्यू क्वेश्चंस मैं आपको करा रहा था। और modern history आपको पता है बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए। तो इसका मैंने पार्ट वन ऑलरेडी करा दिया था जिसमें मैंने एमसीक्यू डिस्कस किए थे। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, तो जाकर पार्ट वन जरूर देख लेना। ये पार्ट टू है। इसके बाद याद रखिए governor general और Viceroy के एमसीक्यू कंप्लीट हो जाएंगे। ओके, तो ये टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कौन से ऐसे एमसीक्यू हैं जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। अगर आपने governor general और Viceroy नहीं पढ़ा है और modern history आपके सिलेबस का पार्ट है तो दोनों पार्ट, पार्ट वन और पार्ट टू जरूर देख के जाइएगा एग्जाम में, आपको क्वेश्चंस जरूर बन जाएंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं governor general और viceroy, that is the part of one of the important part of modern history. Okay, सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने एक ईजी क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन है who of the following was the first viceroy of India. Direct question है, पहला Viceroy कौन बना था। ठीक है, ऑप्शंस आपके सामने हैं। मैं आपको सीधा आंसर जो यहाँ पर दूंगा, जो करेक्ट है वही डिस्कस करूंगा। याद रखिएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 जो कि बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट है, वहां से governor general of India का नाम चेंज करके Viceroy of India कर दिया था। तो नाम चेंज हो गया था 1858 में। तो अब सोचिए उस टाइम पर Viceroy कौन होगा, जो governor general of India रहा होगा वही Viceroy बन गया होगा। तो उस टाइम पर थे लॉर्ड कैनिंग। तो he became the first viceroy of India, Lord Canning, remember. ठीक है, कमेंट बॉक्स में आपको मुझे बताना है लॉर्ड कैनिंग इंडिया में उनका टाइम पीरियड कब से कब तक था। ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि लॉर्ड कैनिंग का टाइम पीरियड इंडिया में कब से कब तक था। He was the first viceroy of India. So correct answer is that is option number C. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number second question. Question याद रखिए लेवल का लेवल डिफिकल्ट होता जाएगा, तो क्वेश्चन को जरूर ध्यान दीजिएगा। ओके, सेकंड क्वेश्चन है in whose rule the widow remarriage act was implemented. किस टाइम पर विडो रीमैरिज एक्ट को इंप्लीमेंट किया गया था। ओके, अब मैं बताता हूं, ईश्वरचंद्र विद्यासागर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है विडो रीमैरिज एक्ट को लाने में, और ये एक्ट 1856 में आता है। कब आता है? 1856 में। तो अब आपको सोचना है 1856 के टाइम पर कौन रहा होगा, याद रखिएगा जिसके टाइम पर ये इंप्लीमेंट हुआ है। ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं। मैं अगेन करेक्ट आंसर की ओर मूव करूंगा जिसमें रॉन्ग ना हो, याद रखिएगा। ऑफकोर्स इसका करेक्ट आंसर जो है वो लॉर्ड कैनिंग है। इंप्लीमेंट याद रखिएगा, लॉर्ड कैनिंग मतलब 1856 में भारत में आ गए थे, बिल्कुल आ गए थे। तो लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे याद रखना widow remarriage act was implemented. तो लॉर्ड कैनिंग के बारे में देखिए दो चीज याद कर ली हमने, पहले Viceroy भी थे और इनके टाइम पर याद रखिए विडो रीमैरिज एक्ट को इंप्लीमेंट भी किया था 1856 में, और बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा था इंपॉर्टेंट सोशल रिफॉर्मर ईश्वरचंद्र विद्यासागर का। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number third, public work department. Okay, short form में आज भी हम कहते हैं सर पीडब्ल्यूडी, सुना होगा आपने पीडब्ल्यूडी, बहुत कॉमन लैंग्वेज में भी यूज करते हैं पीडब्ल्यूडी। तो public work department was organise in 1845 से लेके 1855।
ये किसके टाइम पर ऑर्गेनाइज हुई थी? ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। पीडब्ल्यूडी पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट को किसने ऑर्गेनाइज किया था? ऑप्शंस आपके सामने अगेन, डलहौजी, कॉर्नवालिस, ऑकलैंड या हास्टिंग। देखिए क्वेश्चंस इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो आप बिल्कुल ब्लैंक हो जाते हो, क्योंकि आपको पता ही नहीं है, आपने बिल्कुल सब एक जैसे लग रहे हैं। इसलिए मैं कह रहा हूँ ये लेक्चर को एंड तक जरूर देखना, एक एंड में अनाउंसमेंट भी है और ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में डायरेक्ट आएंगे और डायरेक्ट बनेंगे, ठीक है। और रिवीजन भी हो जाएगा, भूल गया होगे तो रिवीजन भी हो जाएगा इस लेक्चर से। ओके, तो पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट, सोचिए क्या होगा। यस, इसका correct answer that is Lord Dalhousie, ठीक है। तो लॉर्ड डलहौजी के टाइम पर आपको याद रखना है, अगर हम बात करते हैं, देखिए लिखा भी मैंने यहाँ पर, पढ़ लेता हूँ description. Before Lord Dalhousie the works of public construction was under the army control, उससे पहले आर्मी कंट्रोल करती थी, ठीक है। डलहौजी के टाइम पर आप देखेंगे इसको फर्स्ट टाइम 1845 से 55 के टाइम पर इसको हम कहते हैं क्या, public work department was first time created also, तो ऑर्गेनाइज किया गया था। तो पूछा था पीडब्ल्यूडी किसके टाइम पर स्टैब्लिश किया गया था, ये ऑर्गेनाइज किया गया था। आंसर हमेशा लॉर्ड डलहौजी आपको लगाना है। बहुत फेमस इंपॉर्टेंट governor general रहे इंडिया के। चलिए नेक्स्ट आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अब कुछ लोग सोचेंगे सर लॉर्ड आगे मत लगाइए। देखिए यार, आप लोग नॉलेज पे ध्यान दो, लॉर्ड लगाए नहीं लगाए, देखो यहाँ पे मैंने नहीं लगाया है, तो it's not an important thing कि लॉर्ड लगाएं, आप क्वेश्चन बनना चाहिए आपको, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पर ज़्यादा ध्यान देना, ठीक है। क्योंकि कुछ लोग आएंगे कि सर लॉर्ड लगा दिया आपने, लॉर्ड हटाइए, अरे पढ़ाई पे ध्यान दो, थोड़ा बहुत चलता है इतना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number fourth. The last major extension of a British Indian territory took place during the time of, मतलब ब्रिटिश का एक लास्ट एक्सटेंशन, मतलब जो कैप्चर कर रही थी ब्रिटिशर्स, लास्ट मेजर एक्सटेंशन अगर हम बात करें किस के टाइम पर हुआ है। अब सबसे पहले कौन सा एक्सटेंशन, ठीक है, ये पता होना चाहिए, कब हुआ वो एक्सटेंशन ये पता होना चाहिए, तभी तो आप यहाँ पर वाइसरॉय मार्क कर पाओगे या governor general मार्क कर पाओगे। No this become a difficult question, क्योंकि हमको यही नहीं पता किसका एक्सटेंशन की बात कर रहे हैं। यहाँ पर मैं एक्सटेंशन बा, बात कर रहा हूँ दैट इज बर्मा, जिसको आप कहते हैं आज की डेट में म्यांमार, ओके। तो इसका एक्सटेंशन कब हुआ, ठीक है, इसको इंडिया में कब शामिल किया गया, ठीक है। और जब ये शामिल किया गया था तभी कह सकते हैं कि एक लार्ज मेजर एक्सटेंशन जो ब्रिटिश एम्पायर करा है वो यही रहा है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको इसका आंसर बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन भी समझा देता हूँ। इसका correct answer Lord Dufferin. Lord Dufferin बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है क्योंकि इनके टाइम पर ही इंडियन नेशनल कांग्रेस का एस्टैब्लिशमेंट होता है। तो चलिए पहले मैं आपको लॉर्ड डफरिन के बारे में बता देता हूँ। देखिए थर्ड एंग्लो बर्मा वॉर होता है 1885 के अराउंड, याद रखिएगा। और इसी टाइम पे इसी रिजल्ट की वजह से बर्मा जो है वो ब्रिटिश इंडिया में इनॉग्रेट हो जाता है 1886 में। और ये आप कह सकते हो एक तरीके से लार्ज मेजर एक्सटेंशन था आ, किसका, ब्रिटिश इंडियन टेरिटरी का। और इस टाइम पर अगर बात करें 1885, 1886 की बात कर रहा हूँ, आपको पता हो कांग्रेस कब बनी थी, 1885 में। तो वहीं से आप गेस कर सकते हो उस टाइम पर लॉर्ड डफरिन क्या था, वाइसरॉय था। तो यहाँ से करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, लॉर्ड डफरिन के टाइम पर मेजर एक्सटेंशन, आखिरी एक्सटेंशन आप कह सकते हैं ब्रिटिश इंडिया का होता है। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है, ऐसा क्वेश्चन आएगा इसलिए मैंने समझा दिया, इसमें आपको याद रहे, नहीं पता था इसको नोट डाउन जरूर कर लेना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, रेलवे की बात करें। अभी रेलवे एक्सटेंड भी हुआ उड़ीसा में, तो रेलवे पे क्वेश्चन आ सकता है, तो मेरा इसलिए मैंने क्वेश्चन कवर किया यहाँ पर। The first railway in India was laid down during the period of, I think this is very easy question. आप कहेंगे सर बॉम्बे से थाने 1853 हमको सब याद आ रहा है पूरा, ठीक है, पहली रेलवे चली थी 34 किलोमीटर्स की, ठीक है, बिल्कुल सही कह रहे हो, और हमें आंसर भी पता है दैट इज लॉर्ड डलहौजी, बिल्कुल सही है, 1853 मैंने बोल दिया, तो Lord Dalhousie is the correct answer. This is an easy question, कुछ कुछ ईजी क्वेश्चंस भी रखे हैं मैंने, इस पर कॉन्फिडेंस भी बूस्ट होता रहे, तो करेक्ट आंसर था दैट इज लॉर्ड डलहौजी। अगर ये भी नहीं बना है तो थोड़ा modern history पढ़ने की जरूरत है, क्योंकि ये क्वेश्चंस एग्जाम में आएंगे, इनको ईजी काउंट करूंगा मैं, ठीक है। हाँ, last question was difficult but this question was easy. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number 6, which of the following princely states was not annexed by the Britishers. अब ये भी आता है कि भाई इनमें से कौन से एनेक्स कैप्चर नहीं किया था ब्रिटिशर्स ने। डायरेक्ट क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, आप इसको कह सकते हो। सिंध है, ग्वालियर है, अवध है, सतारा है। अब देखो पढ़ के अगर आपने subsidiary alliance, doctrine of lapse ये सब पढ़ा होगा तो इट वुड बी ईजी, और अगर नहीं पढ़ा होगा तो थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है। देखिए सतारा, अवध, ये सबको एनेक्स किया गया, Sindh of course annexation of Sindh हुआ है, तो इसमें करेक्ट आंसर क्या है? ग्वालियर, ग्वालियर को एनेक्स नहीं किया गया है, तो इसमें करेक्ट आंसर होगा that is option number B. Gwalior आप सबको पता है मध्य प्रदेश में है। ओके, तो correct answer that is option number B. Okay, तो ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं ना, इजी मैं इनको काउंट करूंगा क्योंकि ऑप्शन से शायद इजीली बन रहे हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन्थ में आते हैं। अभी मैंने बताया सिंध को कैप्चर किया था, बहुत इंपॉर्टेंट है कंक्वेस्ट ऑफ सिंध। तो क्वेश्चन भी अगला यही आता है कि conquest of Sindh by the British was completed during the period of, किसके टाइम पर, ठीक है। तो इंडो अफगान वॉर की अगर बात करें, ठीक है, उसी टाइम पर आप देखेंगे सिंध को कैप्चर कर लेते हैं, कैप्चर कर लिया गया था, मतलब it was conquest by Britishers. अब किसके टाइम पीरियड में, now this become a difficult question, क्योंकि किसके टाइम पीरियड पर, क्या वो फेमस governor general या वाइसरॉय रहा है, अब कैसे याद होगा। तो इसका करेक्ट आंसर मैं आपको बता देता हूं। पहले बता दूं ये कंक्वेस्ट किया था 1843 में। कब कंक्वेस्ट किया गया था? 1843 में, ठीक है। और अगर मैं वॉर की बात करूं, अफगानिस्तान के साथ जो वॉर हो रहा है वो आप देखिए 1838 से 1842 के बीच में, तो 1838 से 1842 के बीच में वॉर होता है, और उसी का रिजल्ट है कि लॉर्ड एलनबर्ग, याद रखिएगा लॉर्ड एलनबर्ग जो है उन्होंने ही कंक्वेस्ट किया था सिंध को। चलिए मैं आपको डिटेल यहाँ पर थोड़ा बता देता हूँ, थोड़ा क्लियर हो जाएगा। देखिए लॉर्ड एलनबर्ग का अगर टाइम पीरियड देखें तो 1842 से 44 है, और ये जो वॉर हो रहा था याद रखिए that is Anglo Afghan war, first Anglo Afghan war, मैंने बताया ना 1838 से 1842 के बीच में होता है। उसी का रिजल्ट आप कह सकते हैं एक तरीके से 1843 में सिंध को कैप्चर करते हैं। बट 43 में कैप्चर हुआ था, 43 में आप देखेंगे तो उस टाइम पर अगर आप देखेंगे कौन आ गए थे, तो उस टाइम पर लॉर्ड एलनबर्ग जो थे वो उस टाइम पर याद रखना आपको, he was at that time he was a governor general of India. तो correct answer option number A है। बड़ा स्टैटिक क्वेश्चन हो जाता है, बट कभी क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कंक्वेस्ट ऑफ सिंध किस ईयर में हुआ, डायरेक्ट स्टैटिक क्वेश्चन 1843, तो ये भी याद होना चाहिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, दैट इज क्वेश्चन नंबर 8।
This is again a chronological question. Question क्या है, कुछ प्रिंसली स्टेट्स दिए गए हैं जिनको ब्रिटिशर्स ने ऑफकोर्स कैप्चर किया था। अब ऑप्शन है जैसे झांसी, संबलपुर और सतारा। मैंने पूछा है कि इसको क्रोनोलॉजिकल अरेंज करिए कि how it has been annexed, मतलब सबसे पहले कौन सा एनेक्स हुआ, कैप्चर किया गया, उसके बाद कौन सा किया गया। सतारा है, संबलपुर है, झांसी है। ओके, और ये मैं बात करूँ डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स की। वैसे आप अगर इसको लिंक करेंगे कि कब ये एनेक्सेशन की मैं बात करूँ तो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स की बात कर रहा हूँ जो लॉर्ड डलहौजी के टाइम पर था। ओके, तो सबसे पहले आप देखेंगे सतारा को पहले, ठीक है, 1848 में, फिर 1849 में संबलपुर को और 1853 में झांसी को। तो अगर अरेंज करें तो 3 2 1, that is option number C is the correct answer. जिसको ईयर्स नहीं पता है मैं बता देता हूँ, सतारा वाज अ फर्स्ट जिसको एनेक्स किया जाता है, ये भी याद रखना है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। 48, 49 और 53 आई थिंक मैंने बता दिया है, आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, सेम थिंग यहाँ पर लिखी हुई है। ओके, और डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स पढ़ लेना, ठीक है, subsidiary Alliance, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, एग्जाम में बहुत बार मेन्स में भी, प्रीलिम्स में भी, हर जगह पूछी जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्थ में आते हैं। अब देखिए बड़े फेमस पर्सनालिटी का नाम लिख दिया है, अब कैसे पहचानोगे, जेम्स एंड्रू रामसे। ये actually was the real name of which governor general of India. ये governor general है जिनका रियल नेम ये है, क्या, जेम्स एंड्रू रामसे। अब ये कैसे पहचानोगे, ये तो हमने पढ़ा ही नहीं होगा, रियल नेम कैसे याद करें। ऐसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं, स्टैटिक क्वेश्चन, और बड़े डिफिकल्ट हो जाते हैं, ठीक है। ऑप्शंस आपके सामने दिए हैं, मैं आपको सही आंसर रटवा रहा हूं, इसमें आप अगली बार उसको गलत ना करें, दैट इज लॉर्ड डलहौजी। तो रेलवे भी डलहौजी के टाइम पर है, आप देख रहे हैं, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स भी उसी के टाइम पर है, और देख रहे हैं ये Andrew Ramsay, James Andrew Ramsay, ये भी लॉर्ड डलहौजी का ही याद रखिएगा रियल नेम है। ओके, अब कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताएंगे लॉर्ड डलहौजी का टाइम पीरियड इंडिया में किस ईयर से किस ईयर तक था, ठीक है। मैं हिंट दे रहा हूं 1856 तक था, ठीक है। अब कब से था ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताएंगे। तो देखिए ऐसे क्वेश्चंस मैं देता रहता हूं जिसमें आप इसको सोचें, आप एक बार रिवाइंड करें अपने governor general viceroy टॉपिक को, क्योंकि वो एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर टेंथ, अवध की बात कर रहा हूं। Awadh was annexed to British Empire in India by, okay, Awadh को एनेक्स किया गया था, क्या रीजन की वजह से एनेक्स किया गया था, subsidiary Alliance की वजह से, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की वजह से। क्या करेक्ट आंसर है, मैं सीधा करेक्ट आंसर बताता हूं, that is by declaring the state as maladministration. याद रखिएगा इस स्टेट में एडमिनिस्ट्रेशन प्रॉपर नहीं है, करप्शन है, इश्यूज चल रहे हैं, इसकी वजह से हम अवध को कैप्चर कर रहे हैं। अब ऐसा किसने बोल दिया कि भाई ऐसे इश्यूज चल रहे हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए उसको डिस्कस कर लेते हैं। याद रखिए लॉर्ड डलहौजी का टाइम पीरियड था। लॉर्ड डलहौजी ने याद रखिएगा जो नवाब नवाब ऑफ अवध था, ठीक है, इसका नाम था वाजिद अली शाह, ठीक है। वहां पर उसने ये देखा कि ये जो इनका अवध है यहाँ पर माल एडमिनिस्ट्रेशन चल रहा है, उसने वहां पर एक मेंबर को ही भेजा कि इंक्वायर करो, और फिर उसकी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग याद रखिएगा यहाँ पर माल एडमिनिस्ट्रेशन के अकॉर्डिंग इसको मर्ज कर दिया गया ब्रिटिश इंडिया में, कब, 1856 में, ठीक है, 13 फेब 1856 में। So this also very important. किसके टाइम पर अवध एनेक्स हुआ था, लॉर्ड डलहौजी के टाइम पे सिक्स में on the ground of maladministration. तो ऐसे भी देखिए कैप्चर करते थे, याद रखिए this is also very important, किस तरह ब्रिटिशर्स इंडियन प्रिंसली स्टेट्स को कैप्चर कर रहे हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। This is again very interesting question, export of slaves, very static question, but मेरा मानना है ऐसे मैं कुछ कुछ स्टैटिक क्वेश्चंस लाता हूं जो एग्जाम में अगर रिपीट कर जाएं तो आप कह सके यहां से डायरेक्ट आ गया और आपको बन गया है। जैसे कि ये क्वेश्चन है, the export of slave from Bengal was banned in which year. ठीक है कि एक्सपोर्ट आप नहीं कर सकते किनको, स्लेव्स को फ्रॉम बंगाल, वो किस ईयर में बैन किया गया था। Now these are the options और इट बिकम्स वेरी टिपिकल, क्योंकि आपको शायद याद नहीं होगा। ठीक है, तो ये मैं आपको अभी नहीं भी बन रहा है क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं, अब याद कर लो, अगली बार सही कर देना। 1789 is the correct answer. But मैं एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर बताना चाहूँगा, दैट इज स्लेव्स के बारे में, याद रखिएगा। 1833 का जो चार्टर एक्ट था, ठीक है, in the charter act 1833, remember the government was asked to make a law to abolish slavery at the earliest. तो पूछा जाता है किस एक्ट के अंदर बोला गया था स्लेवरी को अबॉलिश किया जाए, तो 1833 के एक्ट में। और सेकंड पॉइंट याद रखना है, 1843 में slavery was declared illegal in all parts of India. This is very important question. पूछा जाता है किस ईयर में slavery was declared as illegal in all parts of India, तो आपको करेक्ट आंसर लगाना है, दैट इज 1843। ओके, तो ये भी याद रखना है। और ये एक्सपोर्ट ऑफ स्लेव याद रखिए from Bengal was banned in eighteen, 1789। तो ये तो बड़ा एक स्टैटिक क्वेश्चन हो गया 89 वाला, याद कर लेना, बट दो मैंने और जो बताया वो भी याद रखना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं सती सिस्टम। सती सिस्टम की बात करूं, इसको अबॉलिश कब किया गया? आई थिंक सब लोग बता देंगे, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, सही कह रहा हूं। यस लॉर्ड, अगर मैं सती सिस्टम की बात करूं तो आई थिंक सबको पता होगा 1829 के टाइम पर अबॉलिश किया गया था। ठीक है, तो ये किसने किया था? Yes, the correct answer is Lord Wellesley. Okay, तो लॉर्ड वेल्सली के टाइम पर आपको याद रखना sati system was, sorry sorry Lord Wellesley, Lord Wellesley तो बहुत पहले थे, Lord William Bentinck. Okay, Lord William Bentinck 1928 से 1828 से 1835 तक थे। ओके, लॉर्ड विलियम बेंटिक, और he was the first governor general of India also. Okay, तो वेल्सली नहीं थे, वेल्सली तो बहुत पहले आएंगे, वेल्सली अराउंड एट सेवनटीन नाइनटी नाइन से लेके आप देखेंगे 1805 के बीच में रहेंगे। ओके, तो इनके, इनके टाइम पे फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर हुआ था वेल्सली के टाइम पर। ओके, बट अभी मैं विलियम बेंटिक की बात करूं, बिल्कुल विलियम बेंटिक के टाइम पे आपको याद रखना है क्या हुआ था, सती सिस्टम वाज एबॉलिश, और थ्रू रेगुलेशन नंबर भी याद कर लेना, कभी कभी पूछ लेते हैं। बंगाल सती रेगुलेशन 17 याद रखिएगा, ये पूछा था 17 था 16 था, तो 17 एडी 1829 में इसको अबॉलिश किया गया था। राजा राममोहन रॉय का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है to make the abolition of sati system. तो correct answer that is option number C, Lord William Bentinck. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। On the basis of alleged maladministration, which governor general had taken the administration of Mysore state? Mysore को भी माल एडमिनिस्ट्रेशन के केस में याद रखिए 1831 में बता देता हूं, 1831 में इसको भी याद रखिए टेकन ले लिया था, जिसकी वजह से ब्रिटिशर्स को बड़ी आ, मतलब दिक्कतें भी आई, क्योंकि देखिए आप इस तरह ज़बरदस्ती स्टेट्स को इनकॉर्पोरेट कर रहे हैं। तो 1831 में एक कर दिया था, किस governor general उस टाइम पे कौन था governor general, 1831 बता दिया, अभी मैंने बताया था 1828 से 1835 कौन था, that is Lord William Bentinck. Okay, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सी है, विलियम बेंटिक नहीं। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है बहुत ज़्यादा, याद रखिएगा। 1831 में मैंने आपको बताया एनेक्स किया था मैसूर को लॉर्ड विलियम बेंटिक के टाइम पर। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number 14, this is important. Land revenue policy की अगर हम बात करें तो permanent settlement system that is zamindari system, ryotwari system और थर्ड महलवारी सिस्टम, ये तीनों सिस्टम इंपॉर्टेंट हो जाते हैं लैंड रेवेन्यू पॉलिसी में, आप ये लोग पढ़ते भी होंगे। बट क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि कौन पर्सन एसोसिएटेड है रोतवारी सेटलमेंट से। रोतवारी सेटलमेंट लॉर्ड कॉर्नवालिस, अरे लॉर्ड कॉर्नवालिस तो permanent settlement system that is जमींदारी से रिलेटेड है, वन हो नहीं सकता, वन हो नहीं सकता, सीधा आंसर आ गया two three, that is Alexander Read और थॉमस मुनरो। देखो this the way, Thomas Munro मैं बता दूं उस टाइम पर मद्रास के governor रहते हैं थॉमस मुनरो, ठीक है, ये भी याद रखना है आपको, और रोतवारी को इंप्लीमेंट करने में इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सी है two and three. Okay, so this the way how you can solve the question. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। अब देखिए मैंने पूछ लिया थॉमस मुनरो जो थे वो governor रहे मद्रास के, किस ईयर में? ना दिस इज अ वे ना, क्वेश्चन कभी कभी ऐसे स्टैटिक क्वेश्चन आ जाते हैं और ये इनको गूगली कह लीजिए आप, ये क्वेश्चन जब आते हैं हम बिल्कुल ईयर्स को देख के बस घूम जाते हैं क्या पूछ लिया है। याद रखिए ऐसे क्वेश्चन अगर सही कर दिए तो आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़े आते हैं, क्योंकि नॉर्मल क्वेश्चन तो हर व्यक्ति हर स्टूडेंट सही कर रहा है, बट ऐसे स्टैटिक क्वेश्चन सही करना, इसलिए मेरे लेक्चर्स को देखना बहुत जरूरी है, ऐसे स्टैटिक क्वेश्चन सही हो जाते हैं आपके। थॉमस मुनरो किस टाइम पीरियड पे, टाइम पीरियड पे क्या थे, governor थे किसके, दैट इज मद्रास के। मैंने बताया इनका कि इन्होंने लोतवारी सिस्टम को भी इंप्लीमेंट किया था। सीधा आंसर मैं आपको याद दिला रहा हूँ, याद रखिएगा, दैट इज 1820 से लेके 1827, और इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है टू इंप्लीमेंट रोतवारी सिस्टम। याद रखिए परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम जो था वो बंगाल साइड में एक्टिव था, मतलब ज़्यादातर रोतवारी सिस्टम आप देखेंगे ज़्यादातर कहाँ एक्टिव था, मद्रास साइड में, और महलवारी सिस्टम आप देखेंगे पंजाब साइड में, नॉर्थ इंडिया साइड में। ओके, तो एक तीन रीजन्स में आप लैंड रेवेन्यू पॉलिसी को आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन्थ में आते हैं। Which of the following pair is not correctly matched, मतलब कुछ यहाँ पर देखिए पर्सनैलिटी लिखी है और लिखा है रॉन्गली मैच्ड है। चलो देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले अगर इनका टाइम पीरियड पता हो ना, ये सारे जो लिखा है लॉर्ड हास्टिंग, वेल्सली, लॉर्ड कॉर्नवालिस, तो शायद आप बता सकते हो, ठीक है। तो बिना उसके I think this is going to difficult, क्योंकि आपको ये पता ही नहीं होगा कि ये कब हुआ, तो how you can mark the correct answer, ठीक है। फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर अगर देखा जाए तो बिल्कुल वेल्सली के टाइम पे हुआ था। फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर 1799 में होता है, तो बिल्कुल उस टाइम पे लॉर्ड वेल्सली था। Okay, third Anglo Maratha war Lord Cornwallis, ये भी बिल्कुल सही है। थर्ड एंग्लो मराठा वॉर अगर आप देखेंगे, ठीक है, तो रुक जाइए रुक जाइए, सॉरी सॉरी, ठीक है, ये जो अभी कट करता हूँ, पहले पहले बता दूं बैटल ऑफ बक्सर, ठीक है। तो बक्सर की बात करें तो 1764 में बैटल ऑफ बक्सर होता है, यस, हेक्टर मुनरो उससे एसोसिएटेड है। अब दो ऑप्शन बचते हैं, that is option number B और ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। लॉर्ड हास्टिंग के टाइम पर यस एंग्लो नेपाल वॉर अगर आप देखेंगे तो लॉर्ड हास्टिंग के टाइम पर ही हुआ, बट कॉर्नवालिस के टाइम पर third Anglo Maratha war, third Anglo Maratha war देखें तो बिल्कुल 92, सॉरी हाँ ये नेपाल वॉर गलत दिया हुआ है, B is wrongly match, D सही है। देखिए मैं आपको बता, नहीं सॉरी डी गलत है, डी रॉन्गली मैच है, दैट इज कॉर्नवालिस। चलिए मैं एक बार डेट देख लेता हूँ, थोड़ा मैं भी कंफ्यूज हो गया। थर्ड एंग्लो मराठा वॉर, हाँ सॉरी थर्ड एंग्लो में सेकंड से कंफ्यूज हुआ था, 1817 से 1818 के बीच में होता है, ठीक है, सेकंड हुआ था वेल्सली के टाइम पर। तो थर्ड एंग्लो मराठा वॉर सही है, लॉर्ड हास्टिंग, लॉर्ड हास्टिंग आप देखेंगे 1813 से लेके आई थिंक 1823, यस 1813 से लेके 1823, इसलिए मैं कहता हूँ थोड़ा बहुत रिवाइंड आपको भी करते रहना चाहिए, ठीक है। 1823 से लेके 1833 तक लॉर्ड हास्टिंग थे, और एंग्लो नेपाल वॉर आप देख लीजिए 1817 में हो रहा है, तो बिल्कुल सही मैच है, ठीक है। बट अगर आप ये वाला पॉइंट देखेंगे, दैट इज जो लास्ट वाला पॉइंट है, that is third Anglo Maratha war, this is important. Third Anglo Maratha war आप देखेंगे, the time period is mention, ये देखिए लॉर्ड हास्टिंग थे थर्ड एंग्लो मराठा वॉर में भी, याद रखना आपको कौन थे, लॉर्ड हास्टिंग थे, ओके। तो ये देखिए ये जो है रॉन्गली मैच दिया है। एंग्लो नेपाल वॉर आप देखिए took place during time of the fourth Anglo Mysore war took place in the region of Lord Wellesley, and Anglo Nepal war also took place in the type of Lord Hastings. तो ये दोनों सही हैं, ठीक है, और बट ये गलत है, ठीक है। आई थिंक मैंने यहाँ पर गलत लिख दिया है, ठीक है। हास्टिंग का टाइम पीरियड 1813 से लेके 1823 है, ये सही है स्टेटमेंट, ठीक है, दिस इज सही, 1813 से 1823, और इसी के बीच में एंग्लो नेपाल वॉर होता है, ये सही है, ठीक है। इन्हीं के लॉर्ड हास्टिंग के टाइम पर ही थर्ड एंग्लो मराठा वॉर होता है, लॉर्ड हास्टिंग के टाइम पर, कॉर्नवालिस नहीं, लॉर्ड हास्टिंग के टाइम पर ये भी हुआ है और ये भी हुआ है। तो ये जो डी है वो रॉन्गली मैच्ड है, ठीक है। तो कभी-कभी ईयर देखो आपको याद करने पड़ेंगे, कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाता है, तो डोंट क्रिएट कंफ्यूजन, इसलिए क्लियर रखो चीज़ों को, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। डिटेल्स यहाँ पर मेंशन आप पढ़ सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर 17, द रिवोल्ट ऑफ वेलोर। अगर वेलोर की रिवोल्ट की बात करूं तो 1806 में होता है रिवोल्ट, मैं बता दूं, ठीक है। ऑफकोर्स स्पॉय का रिवोल्ट है, स्पॉय के रिलीजियस सेंटीमेंट को हर्ट करोगे तो ऑफकोर्स वो वॉर तो करेंगे ही। तो उन्हीं के पर देखा जाए तो किस टाइम पर, उस टाइम पर governor कौन था जब ये रिवोल्ट होता है? रिवोल्ट ऑफ वेलोर 1806 में हुआ था। अब ऑप्शन आपके सामने दिए हैं, इसका करेक्ट आंसर है that is sir George Marlow, ठीक है। 1806 के टाइम पर हुआ है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए लिखा है वेलोर म्यूटिनी 1806 में हुई है, और मार्लो आप देखेंगे उस टाइम पे 1805 से 1807 तक governor general रहे हैं इंडिया के, उन्हीं के टाइम पर याद रखना ये म्यूटिनी हुई है, ओके। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं question number 18, which one of the following statement does not apply to the system of subsidiary alliance introduced by Lord Wellesley? This is very important. Subsidiary alliance introduced by Lord Wellesley. Okay, subsidiary alliance था क्या, मैं बेसिक से अगर आपको बताऊं, let us सपोज ये कोई प्रिंसली स्टेट्स हैं, ठीक है, ब्रिटिशर्स कहेंगे इनको कि आप हमसे subsidiary Alliance साइन कर लें, बदले में हम आपको अपनी आर्मी देंगे, उनको आप रखेंगे अपने अंदर, ठीक है, वो आपको प्रोटेक्ट भी करेंगी, उनको बदले में ऑफकोर्स आपको सैलरी तो देनी पड़ेगी उन लोगों को, ठीक है, आप उनको सैलरी भी देंगे, तो इसके बदले में आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं हम आपको, कोई फॉरेन कंट्री आप पर अटैक नहीं कर सकती, हो सकता है कोई आसपास का प्रिंसली स्टेट आप पर अटैक नहीं कर सकता, क्योंकि हम आपकी श्योरिटी दे रहे हैं सिक्योरिटी की, बदले में आप उसको पैसा दीजिए। बट अगर आप पैसा नहीं दे पाते हमारी आर्मी को, उनकी रहने का पेमेंट नहीं दे पाएंगे, तो हम आपका उसका पार्ट भी कैप्चर कर लेंगे, क्योंकि आपने सैलरी नहीं दी हमारे लोगों को, ठीक है। और आप किसी फॉरेन कंट्री से भी याद रखिएगा कोई टाई अप नहीं करेंगे, इवन किसी किसी ब्रिटिश सॉरी प्रिंसली स्टेट्स बगल में जो हैं उनसे भी टाई अप नहीं करेंगे विदाउट आस्किंग ब्रिटिशर्स। ब्रिटिशर्स से पूछे आप बिना ये नहीं कर सकते। एक तरीके से पूरी तरीके से किस पे डिपेंडेंट हो जाएंगे, ये ब्रिटिश गवर्नमेंट पे डिपेंडेंट हो जाएंगे। ये थी subsidiary Alliance. तो बिल्कुल क्या एक स्टैंडिंग आर्मी होगी एट द अदर्स एक्सपेंस, बिल्कुल ये होता है, ये तो स्टेटमेंट था सही है subsidiary Alliance में, तो ये तो बोला है नहीं अप्लाई होना चाहिए, ठीक है। सेकंड देखते हैं, to keep India safe from Napoleon danger. Yes, उस टाइम पर नेपोलियन बड़ा फेमस हो रहा था, ठीक है, और जिस तरह कैप्चर कर रहा था तो उसका प्लान भी था इंडिया में अटैक करना, तो ये पॉलिसी से आप एक तरीके से वो फ्रेंच से, याद रखिए नेपोलियन फ्रेंच से था, तो वो उससे ट्रीटी नहीं कर सकते क्योंकि उन्होंने subsidiary Alliance साइन कर रखा है, आप किसी फॉरेन कंट्री से साइन नहीं कर सकते, ये भी सही है। To establish British paramountcy over the Indian state, बिल्कुल पैरामाउंसी स्टैब्लिश कर दी थी। To secure a fix income from for the company, ऐसा कुछ नहीं था कोई कोई कंपनी को कोई फिक्स इनकम नहीं मिलेगी subsidiary Alliance से, बट उनकी आर्मी को ऑफकोर्स वो आपको सैलरी पे करना पड़ेगा। सो सी जो है वो रॉन्गली मैच्ड है, ठीक है, तो सी आपको मैंने बता दिया रॉन्ग स्टेटमेंट था, बाकी ए बी डी जो है वो सही है। Subsidiary alliance was a great, मतलब कह सकते हो जो वेल्सली का, दैट दैट इज जो लॉर्ड वेल्सली था उसका बहुत इंपॉर्टेंट टूल था, ओके, कि इंडिया को प्रोटेक्ट करना उस टाइम पर, किससे, नेपोलियन से, उस टाइम वो बहुत पावरफुल हो रहा था। तो इंडिया में वेल्सली आते हैं जब नेपोलियन अटैक कर रहा था, तो he was a great personality also. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, दैट इज क्वेश्चन नंबर 19। देखो लिखा भी क्वेश्चन बड़ा फेमस क्वेश्चन है। At a time when the empires in Europe were crumbling before the might of Napoleon, Napoleon जब था तो पूरी तरीके से कैप्चर किया जा रहा था वो यूरोप में। Which of the following governor general kept the British flag high in India? पूछा गया ना किसने ब्रिटिश फ्लैग को इंडिया में हाई रखा, तो वो पर्सन था लॉर्ड वेल्सली, क्योंकि उसकी subsidiary Alliance पॉलिसी की वजह से। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है। ये क्वेश्चन भी डायरेक्ट ऐसे इस तरह आ जाता है, ओके। तो यार बिकॉज ऑफ subsidiary Alliance, ठीक है, कोई भी इंडियन स्टेट फ्रेंच के साथ डील नहीं कर सकता था, क्योंकि subsidiary Alliance में आपको किसी फॉरेन कंट्री से आप ट्रीट ट्रीटी नहीं साइन कर सकते हो, इवन आप किसी स्टेट के साथ भी नहीं कर सकते हो जो इंडियन स्टेट है, ठीक है। तो इसका correct answer that is option number C, okay. चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number 28। The first Indian ruler who joined the subsidiary alliance. अब सबसे पहला subsidiary Alliance साइन करने वाला कौन था? ऑप्शंस आपके सामने, नवाब ऑफ अवध, याद रखिएगा this is very famous, Nawab of Awadh direct question exam में आ जाता है, ओके। सबसे पहले subsidiary Alliance वेल्सली, याद रखिएगा, और subsidiary Alliance भी मैंने समझा दिया क्योंकि फेमस क्वेश्चन रहा है। चलिए next question, under whose leadership the suppression of thug achieved, this is important. Thug का सप्रेशन जो है वो किसके टाइम पर अचीव हुआ था, दिस इज इंपॉर्टेंट, किसने अचीव किया था, ऑप्शंस आपके सामने हैं, मैं आपको डिटेल में ही बताऊंगा, बट इसका करेक्ट आंसर यहां से मार्क करना है। Will go with the correct answer, इसमें आपका टाइम वेस्ट ना हो। कैप्टन सिलेमान, ठीक है, इनके बारे में अगर बताऊं तो लॉर्ड विलियम बेंटिक जो थे, याद रखना लॉर्ड विलियम बेंटिक, ओके, उन्होंने अपॉइंट किया था किसको, Lord William Bentinck was the first governor general of India also. इन्होंने अपॉइंट किया था कैप्टन सिलेमान को कि वो एक्शन ले इन ठग्स के, यार एक तो चोरी वगैरह जो करते थे, डकैती वगैरह करते थे, उनके अगेंस्ट एक्शन लेने को बोला था। उसके लिए कैप्टन सिलेमान को अपॉइंट किया था लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। This also very famous question, okay. Question number 22, Who among the following governor general of Bengal was associated with third Anglo Mysore war? तो पहले तो ये पता होना चाहिए थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर कब हुआ, अराउंड आप देखेंगे 1792 के टाइम पर, ठीक है। और इस टाइम पर हमारे बहुत फेमस जो, अ, सिविल सर्विस के भी बड़े, अ, फेमस पर्सनालिटी हैं, लॉर्ड कॉर्नवालिस थे, रिमेंबर। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, लॉर्ड कॉर्नवालिस, जब थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर हो रहा था, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं, देखिए एसोसिएशन, इसलिए मैं कह रहा हूँ आपको ये ईयर्स अगर पता हो तो आप मैच कर सकते हो, जैसे मैंने अभी मैच किया, ओके। देख सकते हैं थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर 1790 से 1792 के बीच में हुआ था, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। आप सोच रहे होंगे सर कितने क्वेश्चन टोटल, क्वेश्चन 34 35 क्वेश्चन है, याद है 34 35 क्वेश्चन है, दैट्स इट। इसलिए एंड तक जरूर देखना क्योंकि मार्क्स स्कोर कर जाओगे अगर आपने लेक्चर एंड तक देखा तो, okay. Between whom was the treaty of Bassein, याद है ट्रीटी ऑफ बसीन 1802 में साइन होती है। अब देखो क्वेश्चन ये डिफिकल्ट क्यों है, ट्रीटी ऑफ बसीन ठीक है आपने पढ़ लिया है, एंग्लो मराठा वॉर पढ़ा होगा अगर आपने तो आपको पता होगा treaty of Bassein second Anglo Maratha, Anglo, second Anglo Maratha war के टाइम पर साइन हो रही है। अब लेकिन ऑप्शन देखिए कितने डिफिकल्ट हैं, इंग्लिश और बाजीराव वन, इंग्लिश और Bajirao two, French and Bajirao one, Dutch and Bajirao two, सब में बाजीराव लिख दिया है। अब ये कंफ्यूजन हो गया। अब मैं आपको बता दूं बिल्कुल सही है, treaty of Bassein British English ने साइन की थी, तो फ्रेंच और डच तो नहीं हो सकते। अब एक जगह बाजीराव वन, एक जगह बाजीराव टू है। Now this become a very difficult question, okay. इसका करेक्ट आंसर है बी से बसीन, बी से बाजीराव टू, याद रखिएगा। पूना के रूलर थे और याद रखिएगा treaty of Bassein was sign, ठीक है, पूना के रूलर थे, दैट इज बाजीराव सेकंड, जो, अ, ब्रिटिशर्स के साथ ये ट्रीटी साइन करते हैं, ठीक है। सो दिस वाज इंपॉर्टेंट, ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, मेरा मानना है आधा तो दिमाग घूम जाता है क्या मार्क करें। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी है। चलिए नेक्स्ट है, who has merge Sikkim in India. Sikkim को मर्ज किसने कर दिया? देखिए सिक्किम को मर्ज करने की स्टोरी भी है कि उस टाइम पर याद रखिए कि सिक्किम के जो राजा थे वहाँ पर जो कुछ ब्रिटिशर्स की नर्सेज जाती हैं, डॉक्टर्स जाते हैं, उनके साथ कुछ मिसबिहेव कर देते हैं, उनको कैप्चर कर लेते हैं वो, जिसकी वजह से ही सिक्किम पर अटैक किया था सिक्किम के राजा पर, और फाइनली उसको एनेक्स कर लिया जाता है इंडिया पे, उसके कुछ पार्ट्स को इंडिया में एनेक्स कर लिया गया था, ओके। अब ऑप्शन है ये किस पर्सनैलिटी, कौन सी पर्सनैलिटी इस चीज़ को एनेक्स कर रही है, तो correct answer that is Lord Dalhousie, ठीक है। याद रखिएगा लॉर्ड डलहौजी, मैंने स्टोरी जो आपको बताई, सिक्किम एक स्मॉल कैपिटल थी between Nepal and Bhutan, okay. Lord Dalhousie ने एनेक्स किया था part of Sikkim like Darjeeling वगैरह को एनेक्स कर लिया था, और रीजन उसका क्या था, Sikkim king has misbehaved with two English doctors. तो इंग्लिश डॉक्टर के साथ मिसबिहेव करता है, इसकी वजह से उस पर अटैक किया जाता है राजा पर और उसको कैप्चर कर लिया जाता है, तो लॉर्ड डलहौजी के टाइम पर। This is also very important question पूछा जाता है, ओके। नेक्स्ट, अब इनमें से बोला कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। अब देखो कौन सा करेक्टली मैच नहीं, मतलब रॉन्ग मैच्ड है। चलो देख लेते हैं। Lord Cornwallis permanent settlement system, बिल्कुल सही है यार, मैंने अभी बताया Lord Cornwallis permanent settlement system.
Lord Wellesley subsidiary, अभी इतनी यही तो बता रहे हैं, ठीक है, लॉर्ड subsidiary सही है। Lord Hastings second Anglo Maratha war, अब सेकंड एंग्लो मराठा वॉर कब हुआ ये पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये आप देखोगे कब 1805 के अराउंड हो रहा है, ठीक है, एंग्लो मराठा वॉर, तो ये तो रॉन्ग है। हास्टिंग आया था 1813 से लेके, तो ये जो है वो रॉन्गली मैच है। डी देख लेते हैं, विलियम बेंटिक बिल्कुल सती जो था 17 रेगुलेशन 1829 उसी के टाइम पर हुआ था, तो इसमें रॉन्गली मैच जो है वो ऑप्शन नंबर सी है, क्योंकि सेकेंड एंग्लो मराठा वॉर होता है लॉर्ड वेल्सली के टाइम पर, याद रखिएगा वेल्सली के टाइम पर ही सेकंड एंग्लो मराठा वॉर हुआ था, लॉर्ड हास्टिंग के टाइम पर नहीं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो गया option number C is the correct answer. Okay, चलिए अगेन पूछ लिया which of the following is correctly matched, incorrectly नहीं करेक्टली, मतलब इसमें सारे इनकरेक्ट हैं। चलो देख लेते हैं। कॉर्नवालिस परमानेंट सेटलमेंट, सेटलमेंट बिल्कुल सही है, जिसको हम जमींदारी सिस्टम भी कहते हैं, सीधा आंसर आ गया, बाकी नहीं भी पता होगा तब भी चलेगा क्योंकि करेक्टली पूछा था। बट बता दूं तीनों इनकरेक्टली हैं। क्या क्या है? मास्टरली इनएक्टिविटी, इसका मतलब क्या होता है बता दूं, कभी एग्जाम में हेल्प कर जाए। मास्टरली इनएक्टिविटी होता है ब्रिटिशर्स को बोला गया कि आप लोग ज़्यादा फॉरवर्ड पॉलिसी मत फॉलो करिए, आप लोग जैसी है कंडीशन वैसे ही रहिए, शांति बनाए रखिए, है ना, किसी को कैप्चर वैप्चर मत करिए, ठीक है। ऐसी पॉलिसी आप देखेंगे, ठीक है। तो इनएक्टिविटी वेल्सली की नहीं थी, ठीक है। आप देखेंगे एलन बर्ग की जो थे, मेयो जो थे उस टाइम पे, लॉर्ड मेयो, इन सब की पॉलिसी रही है इनएक्टिविटी की, जबकि फॉरवर्ड पॉलिसी रही है लिटन की, ओके, दूसरों में अटैक करना, इन ब्रिटिश टेरिटरी को बढ़ाना, बट इनएक्टिविटी जो थी वेल्सली की नहीं थी। इनएक्टिविटी मतलब शांत रहो एक तरीके से, ठीक है। तो ये तो रॉन्ग है। subsidiary Alliance अभी मैं इतनी से बता रहा हूँ वेल्सली का है, तो ये भी रॉन्ग है। इंडियन नेशनल कांग्रेस डफरन के टाइम पर साइन हुआ था, ये भी रॉन्ग है। तो करेक्ट जो है वो फर्स्ट था। तो फर्स्ट ऑफकोर्स सही इजीली पता चल गया था, बट बाकी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number 27, right to adopt heir in place of own son. आपका खुद का बेटा नहीं है तो आप अडॉप्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये री एस्टैब्लिश कब किया गया, क्योंकि नहीं था पहले, जिसकी वजह से आप देखा होगा डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के थ्रू झांसी को कैप्चर किया जा रहा था, झांसी की रानी का स्टोरी जो आपने सुनी होगी, बट इसको वापस कर दिया गया जब इतना सारा रिवोल्ट हुआ, 1857 का रिवोल्ट हुआ। उसके बाद याद रखिएगा ये right to adopt heir in place of their own son, बेटा अगर आपका नहीं है तो आप हेयर अडॉप्ट कर सकते हैं, वापस री एस्टैब्लिश कर दिया गया क्वीन के प्रोक्लेमेशन ऑफ 1858 से। कुछ लोग जल्दबाजी में ये मत मार्क करना, इसका करेक्ट आंसर है क्वीन अनाउंसमेंट ऑफ 1858। इसके अकॉर्डिंग याद रखिएगा उसको वापस री एस्टैब्लिश कर दिया गया था। ऑफकोर्स क्योंकि अब वो पैसिफाई करना चाह रहे थे, कोई इतना बड़ा रिवोल्ट हो गया था 1857, उसको पैसिफाई करने के लिए ये अनाउंसमेंट की गई थी। ओके, चलिए नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 28, और 28 क्वेश्चन में तो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? पहला statement, Robert Clive first governor general of India थे। नहीं यार, लॉर्ड विलियम बेंटिक जो थे वो first governor general of India थे। सेकंड स्टेटमेंट सही है, he was the first governor general of India, Lord William Bentinck. तो करेक्ट आंसर क्या होगा? That is option number B, 2 only. तो ऐसा क्वेश्चन देखिए यूपीएससी ऐसे एग्जाम से पूछा जाता है, इजी क्वेश्चन है बट ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो B is the correct answer. Okay, next, at the time of establishment of Asiatic Society in Calcutta, this is important, Asiatic Society in Calcutta establish की गई थी, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन था? ठीक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। एस्टैब्लिश को विलियम जोन्स ने की थी। किसने एस्टैब्लिश की थी? विलियम जोन्स ने। बट मैंने पूछा है governor general कौन था उस टाइम पे, this is important, Lord याद रखिएगा क्या है correct answer, Lord Warren Hasting. तो याद रखिए लॉर्ड वॉरेन हास्टिंग जो थे उनके टाइम पर आपको याद रखना है Asiatic Society was establish in 1784 in Calcutta. इसका एक तरीके से लेना देना था या ओरिएंटल स्टडीज़ को प्रमोट करना, इंडिया के कल्चर लिटरेचर उसको प्रमोट करने की बात की गई थी एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल में। ओके, और उस टाइम पर वॉइस governor general कौन थे? उस टाइम पर governor general जो थे उनका नाम याद रखना लॉर्ड वॉरेन हास्टिंग। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number thirty ring fence policy, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। रिंग फेंस पॉलिसी मतलब अगर सपोज ये आपकी जगह है एक्स, आप पर कोई अटैक करे उससे अच्छा आप क्या करो अपने जो बॉर्डर वाले स्टेट्स है ना उनको प्रोटेक्ट करके रखो, ठीक है। उनको प्रोटेक्ट करके रखोगे तो आप पर सीधे अटैक नहीं होगा, पहले आपके बॉर्डर वाले स्टेट्स हैं ये आपको एक तरीके से क्वेश्चन दे देंगे। इसे कहते हैं अपने अराउंड रिंग बना लेना। रिंग फेंस पॉलिसी किसने एसोसिएट की थी? याद रखिए वॉरेन हास्टिंग की ये रिंग फेंस पॉलिसी बहुत फेमस रही है। तो correct answer option number C है वॉरेन हास्टिंग। डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा रिंग फेंस पॉलिसी पर। ओके, चलिए next thirty first question, who among the following abolish dual government system. ये डुअल गवर्नमेंट सिस्टम क्या हुआ करता था कि जो दीवानी राइट्स हैं, याद रखिए रेवेन्यू राइट्स, वो रहते थे, याद रखिएगा जो governor रहता था उसके हाथ में, ठीक है, मतलब ऑफकोर्स वो अपॉइंटमेंट कर देता था, ठीक है, जिसके अपॉइंटमेंट करता था एक तरह से ब्रिटिशर्स के हाथ में रहते थे दीवानी राइट्स, ये याद रखना है। और जो निजामत के राइट्स रहते थे मतलब एडमिनिस्ट्रेशन के राइट्स, वो दे देते थे नवाब के हाथ में, ठीक है, मतलब आ, सारा रूल्स, मतलब एक तरीके से रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी, बट पैसा जो है उसको करने का वो उनके पास चला जाता था। तो ये बड़ी दिक्कत थी कि जो नवाब था उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, बट जो पैसे का पावर है वो नहीं हुआ करता था। ओके, तो डुअल गवर्नमेंट को अबॉलिश कर दिया गया। किसके टाइम पर अबॉलिश किया गया था? This is important. Establish किया गया था रॉबर्ट क्लाइव के टाइम पर, बट अबॉलिश किसके टाइम पर किया गया था? याद रखना दैट इज वॉरेन हास्टिंग। तो याद है करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है, वॉरेन हास्टिंग के टाइम पर ये डुअल गवर्नमेंट सिस्टम था, ये कि दीवानी राइट्स और निजामत राइट्स जो अलग अलग हुआ करते थे, इनको सबको हटा दिया गया। ओके, तो correct answer option number C है। Next question, which governor general was prosecuted for impeachment? Impeachment हटाने के लिए उसके इंपीचमेंट प्रोसेस किया गया था, ठीक है। ऑफकोर्स बाद में वो फेल हो जाता है, मतलब इंपीचमेंट नहीं होता है, बट किसके लिए ये प्रोसिक्यूट किया जाता है, इंपीचमेंट होगा, क्योंकि कहा देखा जाता है उसने इंडिया में बहुत करप्शन वगैरह किया, इसलिए उसके अगेंस्ट इंपीचमेंट प्रोसेस भी स्टार्ट हुआ था। पर्सनैलिटी का नाम बताना है, अगेन द सेम पर्सनैलिटी जिसने डुअल गवर्नमेंट को अबॉलिश किया है, दैट इज वॉरेन हास्टिंग, याद रखिएगा। इनके खिलाफ इंपीचमेंट किया जाता है, बट आपको याद रखना है इंपीचमेंट हो नहीं पाता है। बाद में आप देखा था इन्होंने जो भी किया, ठीक है, वो ब्रिटिश एम्पायर के बेनिफिट के लिए ही किया था। ओके, बट इंपीचमेंट के लिए प्रोसिक्यूट हुए थे ये, याद रखना आपको। ओके, थर्टी थर्ड क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पे कौन से governor general जिन्होंने क्रिएट किया है convent civil service of India. और कभी भी इंडियन सिविल सर्विस की बात की जाए तो इस पर्सनैलिटी का नाम तो कोई भूल नहीं सकता सिविल सर्विसेज में, दैट इज लॉर्ड कॉर्नवालिस, याद रखिएगा। टाइम पीरियड कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ कि लॉर्ड कॉर्नवालिस का टाइम पीरियड इंडिया में कब तक से कब से कब तक था, और convent civil service at the time of याद लॉर्ड कॉर्नवालिस एस्टैब्लिश की गई थी। ओके, तो correct answer option number C है। और लास्ट क्वेश्चन आज का, कॉर्नवालिस की बात कर रहा हूं मैं कि कॉर्नवालिस का मकबरा, the tomb of Lord Cornwallis कहाँ सिचुएटेड है। आप कहेंगे सर ये तो बड़ा ही अजीब सा क्वेश्चन आपने पूछ दिया जाते जाते।
क्योंकि जाते जाते एक क्वेश्चन ट्रिकी देना था मुझे, इसलिए मैंने पूछ लिया। चार ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, इसका करेक्ट आंसर सारे यूपी के दिख रहे हैं, बिल्कुल यूपी में ही है इनका टॉम, और जिसको नहीं पता था अब नोट डाउन कर लो, एग्जाम में कभी ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। करेक्ट आंसर है गाजीपुर। ओके, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए, दैट इज गाजीपुर। ओके, यहाँ पर क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। अब आप लोग कहेंगे सर कुछ वाइसरॉय जो हैं वो इंडियन नेशनल मूवमेंट वाले वो कहाँ गए, उसके क्वेश्चंस कम दिखे इसमें। तो यार अभी इंडियन नेशनल मूवमेंट की एमसीक्यू सीरीज अभी आने वाली है, उसकी टॉपिक अब आएंगे तो वहाँ पर हम वो वाइसरॉय उसी में कवर करते जाएंगे। स्पेशली viceroy governor general का जो टॉपिक था, ठीक है, जिससे क्वेश्चंस आते हैं, वो मैंने दो पार्ट में कर दिया है। पार्ट वन भी आप देख लेना, वहाँ पर ही मैंने बहुत सारे क्वेश्चन कवर किए गए हैं। पार्ट वन और पार्ट टू कंप्लीट करेंगे तो अराउंड सेवेंटी क्वेश्चन, थर्टी फाइव वहाँ पर ही मैंने कराए हैं, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव, सेवेंटी क्वेश्चन से ही एग्जाम में क्वेश्चन आप देखोगे आपको देखने को मिलेंगे। ओके, यहाँ तक आप आ गए हो तो बधाई हो, आप बड़े पेशेंट स्टूडेंट हो और आप एग्जाम के लिए बहुत सीरियस हो, क्योंकि यहाँ तक आना भी एक बहुत ही धैर्य की बात होती है। You have reach till this stage, क्योंकि बीच में ही लोग कहते हैं अरे नहीं बन रहे क्वेश्चन, छोड़ के चलते हैं, बट जो लोगों ने यहाँ तक देखा नहीं बन रहे थे, स्टिल वो यहाँ बैठे रहे, उन्होंने आंसर्स देखे और अगली बार एग्जाम में सही करेंगे, वो एग्जाम वो भी क्रैक कर सकते हैं। ओके, अगर आपको इनिशिएटिव पसंद आ रहा हो, जहां मैंने देखो एमसीक्यू सीरीज के थ्रू सारे governor general viceroy मैं करा रहा हूं इस तरह, अभी आगे इंडियन नेशनल मूवमेंट सब कुछ डिस्कस करेंगे, पूरा modern history MCQ through MCQ के थ्रू मैं कंप्लीट कराऊंगा। ओके, अगर आपको इनिशिएटिव पसंद आ रहा है, उसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में अवेलेबल होगी, और आप चाह रहे हैं कि सर जी जो आप इनिशिएटिव करा रहे हैं इससे आपकी हेल्प हो रही है, तो फोन पे, गूगल पे, पेटीएम नंबर यहाँ पर मेंशन है। If you want to contribute तो आप कर सकते हैं, जो कि वॉलंटरली कॉन्ट्रीब्यूशन है, स्टूडेंट्स करते हैं तो अगर वो चाहें तो कर सकते हैं। For the growth of the channel you can contribute. Okay, अब मैं बात करूंगा अपने नोट्स की। कोई नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, modern history पढ़ा दी आपने, नोट्स कहाँ मिलेंगे? नोट्स हैं यहाँ पर, याद रखिएगा, सारे हैंड रिटन नोट्स हैं, पतली पतली बुकलेट्स हैं, याद रखिए एग्जाम ओरिएंटेड बुकलेट हैं, इनको आप पढ़ के सीधे एग्जाम में आंसर्स लिख सकते हो, मार्क कर सकते हो, ऑब्जेक्टिव देख सकते हो। modern history का सैंपल मैंने आपको दिखाया, सारे सैंपल दिखा देता हूँ। कैसे ऑर्डर करना है, मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, तुरंत ऑर्डर करो। याद रखिए, देखिए ज्योग्राफी के, ठीक है, किस तरह एकदम पॉइंट फ्रेम में चीज़ें लिखी हुई हैं, ग्राफ बनाए गए हैं, ओके, मैप्स का इस्तेमाल किया गया है, इन सबको आप ऑर्डर कर सकते हो। टोटल इलेवन बुकलेट्स हैं, इसके मिलने के बाद ना एग्जाम नहीं रुकने वाला। एमसीक्यू मैं यहाँ करा रहा हूँ, बट क्वेश्चंस पढ़ना तो पड़ेगा ना कहीं से। मिडाइवल हिस्ट्री देखिए एकदम डायग्राम फ्रेम में है, इसका डिटेल वीडियो भी आप देखना चाहते हो मैं वो भी भेज दूंगा आपको, ठीक है। Medieval history, ancient history, ancient history तो बहुत डिफिकल्ट मानते हैं ना सब, बोल लोग लिख भी रहे थे कमेंट में सर एंशिएंट हिस्ट्री के भी क्वेश्चंस कराओ, सारे कराऊंगा, एंशिएंट, मिडाइवल, मॉडर्न सारे क्वेश्चंस होंगे, थोड़ा सा धैर्य रखो, एक एक करके हम सब कराएंगे। Current Affairs, Current Affairs में तो बहुत डिमांड है कि सर कहाँ से वो हमें क्वेश्चंस मिलेंगे, रीसेंट Current Affairs जो एग्जाम में आएगी, डायरेक्ट यहाँ से जब दस बारह क्वेश्चन आ जाएंगे ना एग्जाम में, तब पता चलेगा आपको कितना इंपॉर्टेंट था। और जिन्होंने नोट्स ले लिए हैं, मैं आपको बता दूं उनके लिए बहुत ही बेनिफिट की बात है, क्योंकि आपने नोट्स ले लिए हैं तो आपका एग्जाम क्रैक हो जाएगा। जिन्होंने नहीं लिए हैं वो ऑफकोर्स मेरे यूट्यूब लेक्चर्स देख के पहुँच तो जाएंगे और कमेंट भी करेंगे सर इतने क्वेश्चन आए उतने क्वेश्चन आए, बट एंड में बिना नोट्स के, बिना Current Affairs के कैसे निकलेगा एग्जाम, ठीक है। ये है इंडियन ज्योग्राफी के, याद रखिएगा। एक बार एंड में रिवीजन, अरे दस दिन भी बचे ना तब भी नोट्स ले लो, सॉफ्ट कॉपी में ले लो, एटलीस्ट गो थ्रू करके चले जाओ एग्जाम से पहले, तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। ओके, इकोनॉमिक्स के, ओके इकोनॉमिक्स के तो कुछ समझ भी नहीं आता कहाँ से पढ़ें, सब कुछ उसमें है, economic survey, budget, everything is mention. Okay, तो आप इकोनॉमिक्स के भी नोट्स ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है। कुछ सब्जेक्ट से चाहिए आप कुछ सब्जेक्ट्स के भी ऑर्डर कर सकते हो। ओके, ये है जनरल साइंस। जनरल साइंस में क्या पढ़ना है एंड मूवमेंट में समझ भी नहीं आ रही, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो कहाँ से पढ़ें, तो एकदम एंड मोमेंट में करंट के साथ पूरा अपडेटेड साइंस भी आपको अवेलेबल हो जाएगी। ओके, एनवायरनमेंट, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है, आजकल क्वेश्चन एनवायरनमेंट से बहुत आ रहे हैं, इसकी भी याद रखिएगा क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनको आप ले सकते हो, याद रखिएगा। वो याद रखिए नोट्स अगर मिल गया, मेरा गाइडेंस मिल गया ना, एग्जाम नहीं रुक रहा आपका, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ। Art and culture, art and culture का भी नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, एकदम पॉइंट फ्रेम में बनाए गए हैं नोट्स को। ओके, और सारे आप देख रहे हैं किस तरह मैं आपको हैंड रिटन कंटेंट दिखा रहा हूँ। और पॉलिटी, पॉलिटी तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती ही है, पॉलिटी की मेरी क्लासेस भी आपने देखी होंगी। ओके, पूरे डायग्रामेटिकल एकदम गो थ्रू कर लो एंड में और एग्जाम क्रैक हो जाएगा आपका। ओके, अगर आपको ये नोट्स चाहिए हैं सारे, क्या करना है उसके लिए मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, मेरा एप्लीकेशन लिंक दिया है, कुछ भी करो, या तो व्हाट्सएप कर दो मुझे, कॉल कर दो, या तो आप मेरे एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, वहाँ पर भी मेरे हैंड रिटन नोट्स के बारे में डिटेल्स मेंशन है। ओके, अगर आप कहेंगे सर इसका कॉस्ट ज़्यादा है, कॉस्ट ज़्यादा है, तो यार मुझे आप व्हाट्सएप करो, ठीक है। और आज का मैं जो कूपन दे रहा हूँ, जो ऑफर लगेगा, ठीक है, वो कूपन है दैट इज़ मॉडर्न। क्या लिखना है आपको, मॉडर्न लिख के मुझे व्हाट्सएप करना है, तो आपको कुछ ना कुछ ऑफर मिल जाएगा। ओके, और आप वो ऑफर लेके याद रखिएगा आप नोट्स को बाय कर सकते हो। क्लासेस चाहिए अगर आपके पास टाइम है, अगर आपका एग्जाम दो महीने बाद है, you have little bit of time, या एक साल बाद है, या अगले साल प्रिपरेशन का एग्जाम देना है, तो आप मेरी क्लासेस ज्वाइन करो, एप्लीकेशन डाउनलोड करो, वहाँ पर सारी क्लासेस अवेलेबल हैं, और क्लासेस एक बार देख ली तो यार क्वेश्चंस ऑटोमेटिकली बन जाएंगे। ओके, तो आप याद रखिए क्लासेस नोट्स दोनों रखो, एग्जाम के लिए हेल्पफुल होंगे। यूपीएससी की प्रिपरेशन करो, स्टेट सर्विसेज की प्रिपरेशन करो, एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, वहाँ पर सारी क्लासेस आपको मेरी मिल जाएंगी। ओके, यहाँ पर लेक्चर कंप्लीट होता है। आई होप आपको लेक्चर समझ में आया होगा, क्वेश्चंस बने होंगे, नहीं भी बने होंगे तो शायद अब समझ में आ गया होगा और अगली बार आप क्वेश्चन सही करोगे। कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके जाएं। आपके कौन से टॉपिक हैं जो अभी तक मैंने नहीं कराए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, वो भी हम बनाएंगे। ओके, एक लोग, कुछ लोगों ने कमेंट किया था सर इकोनॉमिक्स का एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसका भी एक Current Affairs आप करा दीजिए। तो साइंस एंड टेक का जिस तरह मैंने अभी कराया लास्ट लेक्चर, ऐसे मैं इकोनॉमिक्स का भी लेक्चर आपके सामने लेके आ जाऊंगा, जिससे आपके वो क्वेश्चन भी सही हो जाएं। ओके, कोई डाउट क्वेरी जरूर कमेंट करें और वीडियो को देखते रहें। प्लीज़ यार इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो, जितना आप शेयर करते हो ऑफकोर्स हमारे जितने व्यूज़ बढ़ते हैं, हम इस तरह और अच्छे अच्छे इनिशिएटिव्स आपके सामने लाते रहेंगे। So thank you students, have a nice day.